Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई आप लोगों के लिए एक कप सूजी से बनी ये बहुत ही नया और आसान नाश्ता। ये खाने में इतनी चटपटी, इतनी स्वादिष्ट होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है और इसमें तेल बहुत ही कम मात्रा में पड़ती है। ये बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट नाश्ता है। तो चलिए इस मज़ेदार से नाश्ता को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई लिया है, वन टेबल स्पून हमने यहाँ पे ऑयल लिया। तेल के गर्म होते ही हमने यहाँ पे डाला थोड़ी सी हींग, दो कटी हरी मिर्च, थोड़ी सी अदरक जिसे हमने बारीक काट लिया है। इसे एक दो मिनट के लिए पहले हल्का भून लेते हैं। मिर्ची आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो लीजिए, अदरक मिर्ची को हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें डालते हैं कड़ी पत्ते जिसको हमने बारीक काट लिया है, उसे भी तेल में अच्छे से भून लेते हैं। तो कड़ी पत्ता, अदरक, मिर्ची हमने सबको अच्छे से भून लिया है। अब इसमें डालते हैं डेढ़ कप हमने यहाँ पे पानी लिया है। आप किसी भी ग्लास कटोरी से आप नाप कर पानी ले सकते हैं। साथ ही हमने यहाँ पे डाला है स्वाद अनुसार नमक और एक चम्मच यहाँ पे हमने चिली फ्लेक डाला है। चिली फ्लेक अगर आपके पास ना हो तो आप यहाँ पे मिर्ची का पाउडर भी डाल सकते हैं। सबको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसका उबाल आने तक का वेट करते हैं। तो पानी में हमारा उबाल आ गया है। अब हमने जिस कप से पानी लिया था उसी कप से हमने एक कप भर के सूजी लिया। सूजी कोई भी हो, मोटी हो या बारीक हो, कोई भी सूजी ले सकते हैं। बस इसे अच्छे से लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे हमें इसे तब तक भूनना है जब तक कि ये डो की तरह तैयार ना हो जाए। इसे लगातार चलाते रहना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स करते जाना है। ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है जब तक ये पूरी तरह से कढ़ाई छोड़ ना दे। तो लीजिए, डो हमारा तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर यूं ही रहने देते हैं। तो लीजिए, दो तीन मिनट हो चुके हैं। हमारा डो थोड़ा ठंडा हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसे एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसे पूरी तरह से ठंडा बिल्कुल नहीं करना। जब ये हल्का गर्म हो तभी इसे अपने हाथों से मसलते हुए बिल्कुल नरम मुलायम डो की तरह, आटे की डो की तरह तैयार करना है। तो अच्छी तरह से मसलते हुए इसे हमने नरम मुलायम डो तैयार कर लिया है। तो लीजिए, डो तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, अपने हाथों में थोड़ा ऑयल लगा लेना है और ऑयल लगाकर हमें इसकी छोटी-छोटी गोल-गोल लोइयाँ बनानी है। बिल्कुल नींबू से भी छोटी लोइयाँ बनानी है। आप चाहे तो इसे किसी भी अपने मनपसंद शेप में बना सकते हैं। तो हमने यहाँ पे पहली बॉल बनाकर तैयार कर ली है और बाकी बचे को भी हमें इसी तरह छोटे-छोटे बॉल बनाकर तैयार कर लेने हैं। बहुत ही आसानी से बन जाता है, ये बिल्कुल स्क्रैच नहीं पड़ते हैं। और सारे बॉल को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। तो बॉल तो हमारे तैयार हो गए। अब हमें इसे करना है स्टीम। तो स्टीम करने के लिए हमने यहाँ पे पानी बिठाया है और इसके ऊपर हमने यहाँ पे रखा है जाली वाली थाली और उसके ऊपर थोड़ा सा हमें ऑयल अच्छी तरह से ग्रीस कर देना है, जिससे कि बॉल हमारा थाली में चिपके नहीं। अब सारे बॉल को ले लेते हैं और इसको हमें क्या करना है, पंद्रह से बीस मिनट तक थोड़ा मीडियम फ्लेम पे इसे स्टीम करना है। तो सारे बॉल को हमने ले लिया। अब इसे ढक देते हैं और ढक कर इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देते हैं।
तो पंद्रह मिनट हो गए, सारे बॉल हमारे काफ़ी अच्छी तरह से स्टीम हो चुका है। देखिए साइज़ में भी काफ़ी बड़ा हो गया और कलर भी बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तो फ्लेम को कर देते हैं ऑफ़ और बॉल को थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं। तब तक तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो कढ़ाई में हमने डाला है दो टेबल स्पून यहाँ पे ऑयल। तेल के गर्म होते ही हमने डाला थोड़ी सी हींग, एक छोटी चम्मच जीरा और एक चम्मच हमने डाला राई। साथ ही हमने लिया दो सूखी लाल मिर्च, दो से तीन हमने हरी मिर्ची को बीच से चिरा लगा लिया है। कुछ करी पत्ते लिए हैं, सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हल्का इसे भुनने के बाद इसमें डालते हैं एक चम्मच सफ़ेद तिल। तिल से ये नाश्ता बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, अगर हो तो ज़रूर डालें। और इसे भी डालकर एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेते हैं। तो तड़का हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है। अब फ्लेम को लो करते हैं, इसमें डालते हैं थोड़ी सी हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच हमने डाला काश्मीरी लाल मिर्च और एक छोटी चम्मच हमने यहाँ पे डाला चाट मसाला। इससे हमारा नाश्ता काफ़ी चटपटा सा लगेगा। और तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हल्दी मिर्ची जले नहीं, इसलिए हमने यहाँ पे थोड़ी सी पानी डाला और डालकर इसे एक दो मिनट के लिए अच्छे से पका लेते हैं। तो मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन चुका है, बस इस ज़्यादा से नहीं भुनना है। अब सारे बॉल को इसमें डालकर इसे अच्छी तरह मिक्स करते तो सारे बॉल को डालकर इसे अच्छी तरह से चलाते रहना है, जिससे कि जो भी इसमें चटपटा सा हमने मसाला डाला है बॉल के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके और ये काफ़ी अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाता है। इसे एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लिया हमने। अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं और दो मिनट के लिए इसे ढक कर लो फ्लेम पे छोड़ देते हैं, जिससे कि इसका मसाला उसके अंदर तक पहुंच सके। तो दो मिनट हो चुके हैं, फ्लेम को कर देते हैं ऑफ और इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। तो लीजिए तैयार हो गई हमारे चटपटी सी MiniBalls, वो भी एक कप सूजी से बनी हुई। तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता है ये। आप इसे बनाएं और ये मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है और खाने में ये बहुत ही लाजवाब होता है। तो लीजिए तैयार हो गया हमारा लाजवाब और बहुत ही चटपटा सा नाश्ता। सिर्फ एक कप सूजी से आप जिसे भी खिलाएंगे वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। बच्चे बूढ़े हर किसी को ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। आप इस नाश्ते के साथ केचप सर्व कर सकते हैं या फिर पीनट चटनी, कोकोनट चटनी, जिसके भी साथ आप खाएं, सबके साथ बहुत ही लाजवाब होता है। तो देखिए हमने एक बॉल को उठाकर देखा, ये कितनी स्पंजी और फ्लफी बना है। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही स्पंजी, बहुत ही नरम मुलायम ये चटपटा सा नाश्ता है। तो आप इसे बनाएं, खाएं और एंजॉय करें और कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और पूरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.